Hello friends, class ninth information technology online class की सीरीज़ में आज हम देखेंगे chapter 8 Talking about self. Friends, इस सीरीज़ में आ, हम क्लास नाइन्थ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की जो सीरीज़ चल रही है इसमें पार्ट वन यानी पार्ट ए का यूनिट फर्स्ट कम्युनिकेशन स्किल्स के कुछ चैप्टर्स हम पढ़ रहे थे। इसी सीरीज में आज हम पढ़ेंगे chapter 8 Talking about self. Friends, your self introduction क्या है, किस तरह से हम अपने सेल्फ इंट्रोडक्शन को इफेक्टिव बना सकते हैं और इस सेल्फ इंट्रोडक्शन का यूज क्या है, इसकी क्यों ज़रूरत होती है, ये सारी चीज़ें आज हम इस वीडियो लेक्चर में सीखेंगे। तो इस सीरीज में सबसे पहले हम जानेंगे सेल्फ इंट्रोडक्शन एक्चुअली होता क्या है। When you meet someone for the first time, they may want to know more about you. Then you give some information related to you as form of some sentences by telling simply your name, age, etc. This is called self-introduction. मतलब कि जब आप किसी से पहली बार मिलते हैं, किसी से ही पहली बार मिलते हैं और वो आपके बारे में जानना चाहता है, तब आप क्या करते हो? तब आप खुद से रिलेटेड कुछ इंफॉर्मेशन उसको बताते हो। किस फॉर्म में बताते हो? As form of some sentence. कुछ सेंटेंसेस की फॉर्म में आप उसको अपने बारे में इंफॉर्मेशन को बताते हैं, बताते हैं जो वो आपसे एक्सपेक्ट करता है। वो एक्सपेक्ट तो यही करता है कि आप अपने बारे में उसको बताओ, ज़्यादा से ज़्यादा बताओ। इन दिस केस आप क्या करते हो? You telling simply your name, age and other such kind of information you deliver to another person who meet your you first time.
This is called self introduction. यही सेल्फ इंट्रोडक्शन मतलब अपने बारे में दी गई जानकारी, अपने बारे में दिया गया इंट्रोडक्शन सेल्फ इंट्रोडक्शन कहलाता है। But a question arises in mind, why we need self introduction? Question तो है, वो जानना भी जरूरी है कि ऐसा क्या है कि जब हम किसी अजनबी से जैसे पहली बार मिले तो उसको सेल्फ इंट्रोडक्शन देना जरूरी है? नो, बिल्कुल जरूरी नहीं है। जब तक सामने वाला जिससे आप मिल रहे हैं वो आपसे आपके बारे में जानने की कोशिश ना करे या आप सामने वाले से जानने की कोशिश ना करें, तब तक सेल्फ इंट्रोडक्शन का कोई मायने नहीं होते हैं। सेल्फ इंट्रोडक्शन एक ऐसी चीज, ऐसा वे है, एक ऐसा प्रोसेस है, एक ऐसी थिंकिंग है जो सामने वाला हमसे क्या एक्सपेक्ट कर रहा है, वो हमारे बारे में क्या जानना चाहता है, शुरुआत वो करेगा, उसके बाद आप अपने बारे में इंफॉर्मेशन देंगे। यही सेल्फ इंट्रोडक्शन होता है। स्पेशली जब हम किसी इंटरव्यू में जाते हैं, किसी जॉब, जब हम जॉब के लिए अप्लाई करते हैं तो वहाँ पर जब हम इंटरव्यू पर सामने बैठे होते हैं तो सबसे पहला क्वेश्चन उनका यही होता है, tell me something about yourself, introduce yourself. न जाने इस तरह के किस कितनी सारी फॉर्म्स हैं जो हमें इंडिकेट करती हैं कि वो हमसे कुछ पूछना चाह रहा है हमारे बारे में। तो वहाँ पर अपने सेल्फ इंट्रोडक्शन को कितना स्ट्रॉन्ग हम बना सकते हैं, ये चीज़ सीखने की है और वो हम इस वीडियो लेक्चर में सीखेंगे। So why we need self introduction? When you meet someone for first time, you will need to introduce yourself because it makes positive impact to other person who meet you first time. बस सिंपल सी बात है, आपका इंट्रोडक्शन ही आपका इंप्रेशन होगा सामने वाले पर। इसीलिए मोस्टली इंटरव्यूअर्स जब इंटरव्यू लेते हैं तो उनका पहला क्वेश्चन यही होता है कि आप अपने बारे में कुछ बताएँ। उससे क्या होता है कि सामने वाले का जो कॉन्फिडेंस है वो सामने निकल के आता है और एक्चुअल में वो कितना कॉन्फिडेंशियल है, सॉरी कॉन्फिडेंट है, कॉन्फिडेंस है उसके अंदर, वो देखने के लिए कि वो अपने बारे में कितना कुछ जानता है। देखिए, इंसान को अपने बारे में जानना बहुत ज़रूरी है। जब तक इंसान अपने बारे में नहीं जानेगा तो दूसरे के बारे में नहीं सोच सकता है, वो काम ही नहीं कर सकता जब तक उसे अपने कैलिबर, अपनी स्ट्रेंथ, अपनी वीकनेस का नहीं पता होगा तो वो काम कैसे करेगा। सो ये दो चार बातें हैं जो ज़रूरी है कि इंट्रोडक्शन हमारा हमें आना चाहिए। सेल्फ इंट्रोडक्शन ज़रूरी है। जब हम किसी पार्टी में जाते हैं वहाँ पर भी हम सेल्फ इंट्रोडक्शन देते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आप किसी फॉर्मल पैलेस पर जा रहे हैं वहीं पर इंट्रोडक्शन देना ज़रूरी है। हम पार्टी में जाते हैं, अपने रिलेटिव पार्टी में जाते हैं, वहाँ पर न जाने कितने रिलेटिव्स ऐसे मिलते हैं जो हमें नहीं जानते, पर वो हमसे कुछ जानने की कोशिश करते हैं कि who are you, then you will reply, simply give your name, mother's name, etcetera. So where we need to effective self introduction also. Okay, now but, uh, introduction तो हर कोई दे देता है अपना। भाई सिंपली किसी से नाम पूछो, सीधे सीधा अपना नाम बता देगा। फिर उससे उसके गांव का नाम पूछो, सिटी का नाम पूछो, सिटी का नाम बता देगा। ये भी एक तरह का इंट्रोडक्शन है। लेकिन as a professional, as a student, as a formal, we need to make self introduction effective. But how? But how to make self introduction effective? We can make self introduction effective by understood some guidelines. So many guidelines are there that, uh, you should use, you should follow these guidelines and make your self-introduction effective, that play a major role in your career and, uh, make strong your communication skills also. Whenever you meet any person first time, your first impression, your first impression is the last impression. You also listen these words many times, everywhere, so many times. जब सुना होगा आपने कई बार कि first impression is the last impression, तो सेल्फ इंट्रोडक्शन ही वो चीज़ है जो फर्स्ट इंप्रेशन और लास्ट इंप्रेशन आपकी बनती है। आपका इंट्रोडक्शन अगर ज़बरदस्त है तो आपका इंप्रेशन लास्ट तक सामने वाले पर बना रहेगा। So here we need to make self introduction effective to make your communication strong.
and make strong impression to another person who meet you first time at everywhere at any time. Okay, so what are the these guidelines are there? First one, keep your first sentence short. जब कभी भी आप अपना इंट्रोडक्शन दें तो पहला सेंटेंस कभी भी लेंथी ना बोलें, उसको शॉर्ट में ही बोलें। Second is keep your introduction brief, यानी कि अपने इंट्रोडक्शन को ब्रीफ, ब्रीफ रखें, यानी कि ब्रीफली इंट्रोड्यूस करें अपने आप को, न ज़्यादा न कम। और एक बात का और ध्यान रखें कि ये तो आपको देखिए नॉन वर्बल कम्युनिकेशन में हमने पढ़ा था कि सामने वाले का जो फेशियल एक्सप्रेशन है, उसकी जो बॉडी लैंग्वेज है, उसको भी ध्यान दीजिए कि ऐसा ना हो कि वो आपसे केवल आपका नाम पूछना चाह रहा हो और आप पूरे ख़ानदान का नाम बता दें, ये भी गलत हो जाएगा। यही बातों का तो ध्यान रखना होता है, यही चीज़ें तो हम सीखते हैं सेल्फ इंट्रोडक्शन में। तो ये भी एक अलग चीज़ है कि आप जो है इंप्रेशन का, ओ सॉरी, फेशियल एक्सप्रेशन का ध्यान दें और उनको वो जानने की कोशिश करें कि वो हमसे किस तरह का इंट्रोडक्शन चाह रहा है, कितना लेंथी चाह रहा है, कितना शॉर्ट में चाह रहा है। बता देता है उसका फेशियल एक्सप्रेशन कि वो आपसे क्या एक्सपेक्ट करना चाह रहा है। Next, tell about your educational and achievement details in short. आपकी एजुकेशनल और अचीवमेंट डिटेल्स को शॉर्ट में आपको बताना होता है। कुछ कभी-कभी यहाँ क्या होता है, वो एजुकेशनल डिटेल आपकी, अ, six fifth six first class से स्कूल का नेम कहाँ था, इस तरह की सारी चीज़ें उसमें इंक्लूड करते हैं। नो, कोशिश कीजिए कि आप अपनी हाईएस्ट क्वालिफिकेशन बताएँ, कि लास्ट एजुकेशन बताएँ, ठीक है। कोई डिप्लोमा डिग्री है तो वो उसके साथ आप बता दें, बेहतर रहेगा। और कोई अचीवमेंट आपको कोई मेडल मिला हो, गोल्ड मेडल मिला हो, इस तरह के कुछ अचीवमेंट्स आपको मिले हो स्कूल लेवल पर या किसी अदर लेवल पर, तो वो आप वहाँ पर बता सकते हैं, बट शॉर्ट में, ना कि ये कि आपको मेडल उसने दिया था, उस नेता ने दिया था, इस तरह से नहीं। आपको मेडल मिला, दैट्स इट, किसी ने भी दिया हो। आपकी हाईएस्ट क्वालिफिकेशन मान लीजिए आप एमएससी हैं तो आप पोस्ट ग्रेजुएशन हैं, तो आप बता दीजिए my last qualification is MSc, I am a post graduate, है ना। तो इस तरह से आप बता दिए, शॉर्ट में बताएँ, ज़्यादा लेंथी नहीं। नेक्स्ट और इम्पोर्टेंट, वेरी इंपॉर्टेंट जो चीज़ है इसमें गाइडलाइंस है जो आपको फॉलो करनी ही चाहिए, कीप योर स्माइल फेस। ऐसा नहीं कि बना हुआ सा मुंह, कहते जनरल लैंग्वेज कहते हैं तोम्बा सा मुंह बना लिया, तो इस तरह का फेस आपको नहीं बनाना, बिल्कुल स्माइल ही एकदम अच्छे से लगे कि एकदम फ्रेश फ्रेश, तो इस तरह का फेस आपका हो, क्योंकि फेशियल एक्सप्रेशन ही बहुत अच्छा होता है जब एक ही पॉजिटिव इम्पैक्ट डालता है आपका अदर पर्सन पर, आपका जो स्माइली फेस होता है। ओके, नेक्स्ट है it necessary add your family detail. अगर ज़रूरी हो तो फैमिली डिटेल्स को ऐड करें, अदरवाइज इसको इग्नोर करें।
Okay, वो डिपेंड करता है कि आप किस जगह, अगर आप किसी रिलेटिव्स में किसी रिलेशन में, किसी पार्टी वगैरह में, वहाँ पर आपका कोई रिलेटिव आपसे जो है पूछना चाह रहा है आपके बारे में, तो वहाँ आप अपनी फैमिली डिटेल को ऐड कर सकते हैं। बट अगर आप किसी प्रोफेशनल या फॉर्मल पैलेस पर हैं, जैसे मान लीजिए इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं, तो वहाँ पर फैमिली डिटेल्स को ऐड करना ज़रूरी नहीं होता, नेसेसरी नहीं होता। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ ज़रूर पॉसिबल होती है कि मॉम और डैड का ऑक्यूपेशन, ओके, मॉम डैड का ऑक्यूपेशन क्या है, ये ज़रूरी होता है इंटरव्यू के वक्त जब हम जाते हैं बताना, अपने इंट्रो में शामिल करना ज़रूरी होता है। तो इस ये डिपेंड करता है कि आप जो किस जगह पर जो है इंट्रोड्यूस कर रहे हैं अपने आपको, वहाँ पर उसी हिसाब से आप, तो इसीलिए मैंने यहाँ पे लिखा है if necessary add your family detail. अगर ज़रूरी हो, लगता है कि आपको हाँ ऐड करना चाहिए तो कीजिए, अदरवाइज इग्नोर कर सकते हैं। नेक्स्ट है tell about your hobbies, strength and weakness. ये ज़रूरी है, ये आपको इंट्रो इंट्रो में ज़रूर शामिल कीजिए कि आपकी हॉबीज़ क्या है, क्या लाइक करते हो, क्या डिसलाइक करते हो, आपकी स्ट्रेंथ यानी कि अच्छी चीज़ क्या है, आपका वीकनेस, आपकी कमजोरी क्या है। और वीकनेस के बारे में एक चीज़ ध्यान देखिए, अगर वीकनेस आपके अंदर कोई ऐसी है जो सामने वाले पर नेगेटिव इम्पैक्ट डाल सकती है तो उसको आप इग्नोर कर सकते हैं, इंट्रो में उसको शामिल नहीं करना चाहिए अपनी वीकनेस को। अगर आपकी कोई वीकनेस, अब मान लीजिए आपकी वीकनेस है कि भाई मुझे बहुत नींद आती है, ठीक है, या मैं शाम पाँच बजे के बाद काम नहीं कर सकता, या आठ बजे के बाद मैं सो नहीं सकता, तो इस तरह की वीकनेस को कोई नेगेटिव इम्पैक्ट नहीं पड़ता है मोस्टली, ठीक है। लेकिन अगर आप इस तरह लेके I can't work under pressure, इस तरह के जो वीकनेस बताएंगे तो ये जो नेगेटिव इम्पैक्ट डालता है सामने वाले पर। तो इस तरह की जो अगर वीकनेस आपके अंदर है तो उसको इग्नोर कीजिए, अदरवाइज आप बता सकते हैं। सो गाइस, ये थे सेल्फ इंट्रोडक्शन को किस तरह से इफेक्टिव बना सकते हैं, ये कुछ गाइडलाइंस हैं, इसको आप फॉलो करेंगे तो आप अपने इंट्रो, सेल्फ इंट्रोडक्शन को बहुत ज़्यादा इफेक्टिव बना सकते हैं। Filling forms, Talking about self का ही पार्ट है filling forms. Sometimes instead of talking you will have to write about yourself in form. कभी-कभी ऐसा होता है कि आ, बोलने की जगह, बताने की जगह आपको को लिख करके बताना होता है अपने बारे में, एक फॉर्म में आपको सारी डिटेल को फिल करना होता है। तो इसके भी तरीका होता है कि कैसे फिल किया जाए, तो इसके भी कुछ गाइडलाइंस है, guidelines to filling forms, forms को किस तरह से फिल करना चाहिए। बहुत सारे फॉर्म्स आपने फिल किए होंगे और मिस्टेक भी की की होंगी काफ़ी सारी। I hope आज जो मैं गाइडलाइंस आपको बता रहा हूँ, ये गाइडलाइन फॉलो करने के बाद आप किसी भी तरह का फॉर्म आप फिल करें, वो आप गलत नहीं करेंगे। ये इतनी तो आशा हम कर ही सकते हैं आप लोगों से, इतनी मेहनत करते हैं हम। Okay, so you should read properly. बस सबसे पहली चीज़ जो फॉर्म आपको मिला है उसका सभी कॉलम्स को आप अच्छे से रीड कर लो, सभी चीज़ को आप रीड कर लो, इसमें क्या मांगा जा रहा है, उस, उसके बाद आप उसको भरना, फिल करना स्टार्ट कीजिए। और राइट नीटली, यानी कि कभी भी उसमें गंदगी काट पीट ना करें, साफ सुथरा अच्छे से लिखें। ओके, नेक्स्ट है taking care to use the correct spelling. और सबसे मेन बात, जब आप फॉर्म फिल कर रहे हैं तो वहाँ पर स्पेलिंग का बहुत ज़्यादा आप ध्यान रखिए, स्पेलिंग रॉन्ग ना हो, क्योंकि स्पेलिंग रॉन्ग अगर हो जाती है तो वो भी आपका नेगेटिव इम्पैक्ट डालता है जो भी उस फॉर्म को रिसीव करेगा। ओके, तो ये बेसिक थ्री कॉमन से रूल्स थे। इन तीन रूल्स को हम याद ध्यान में रखें, फॉलो करें तो अपना फिलिंग फॉर्म कभी भी हमारा गलत नहीं हो सकता। एंड बी पेशेंट, जब भी आप जो है फॉर्म को भरें धैर्य रखें, थोड़ा सा टाइम लें, जल्दबाजी में फॉर्म को फिल ना करें, ठीक है। ये छोटी छोटी बातों का आप ध्यान रखेंगे तो आप फॉर्म को फिल करते वक्त कोई मिस्टेक आई होप आपसे नहीं होगी। ओके, सो गाइस, ये था आज का वीडियो लेक्चर जिसमें हमने चैप्टर 8 देखा unit 1 कम्युनिकेशन स्किल्स का, Talking about self. इसमें हमने जाना कि, अ, सेल्फ इंट्रोडक्शन क्या होता है और इसकी ज़रूरत क्यों होती है और किस तरह से हम अपने सेल्फ इंट्रोडक्शन को इफेक्टिव बना सकते हैं। और जब कभी हमें अपने बारे में किसी, अ, रिटर्न वे में लिखना होता है तो फॉर्म के बेस में, तो फॉर्म को हम किस तरह से फिल करना चाहिए, किन बातों का हमें ध्यान रखना चाहिए, अ, ये सब हमने इस वीडियो लेक्चर में सीखा। तो इसके साथ ये चैप्टर 8 आज फिनिश होता है। ये शॉर्ट, बहुत ही शॉर्ट, अ, सेशन का चैप्टर है, अ, ये कंप्लीट हो चुका है। अ, सो गाइस, इसका पीडीएफ आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, इसका लिंक वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। I requested to all please, uh, watch full video, और इसको थोड़ा-थोड़ा करके ना देखा करें, पूरी कंप्लीट वीडियो को इसको देखा करें। Okay, uh, so thank you, uh, thank you friends. Uh, I will meet, uh, in next video, uh, with, uh, new chapters. तब तक के लिए थैंक्स टू ऑल।